हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Nokia G11 plus Android mobile phone में आप जो है ring vibration setting को आप disable कैसे कर सकते हैं, यानी ऑफ कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये ring vibration setting जो है disable होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा ये एक्सेसिबिलिटी का। एक्सेसिबिलिटी पे आपको इसे सेलेक्ट करना है। अब आप एक्सेसिबिलिटी के इस पेज में नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा ये वाइब्रेशन एंड हैप्टिक स्ट्रेंथ, इसे आपको सिलेक्ट करना है। अब ये अगले पेज में आपको ऑप्शन मिलेगा ring vibration का। ring vibration पे आपको इसे सिलेक्ट करना है। अब ये ring vibration का पेज आ जाएगा ना, इस पेज में आपको ऑफ का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। ऑफ के सामने वाले सर्कल पे आपका टिक मार्क लग जाएगा, यानी कि आपके इस तरीके से सेटिंग disable हो जाएगी, ठीक है। अब ये सेटिंग जो है disable होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है ये मैं आपको बता देता हूँ। आपके मोबाइल फ़ोन पर अगर कोई भी इनकमिंग कॉल आएगा ना तो आपका मोबाइल फ़ोन वाइब्रेट नहीं करेगा। आपका फ़ोन सिर्फ रिंगटोन क्रिएट करेगा, लेकिन वाइब्रेशन क्रिएट बिल्कुल भी नहीं करेगा, ठीक है। ये ring vibration setting जो है ना disable करने के बाद इस तरीके से काम करती है सेटिंग आपके फ़ोन में। अब मैं आपको ये ring vibration setting को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में। इसके लिए आपको करना क्या होगा, अपने फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है ring vibration, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है ना यहाँ पर आपको पूरा टाइप कर देना है इस तरीके से, तो आपको नीचे ऑप्शन शो हो जाएगा ring vibration का। इसे आपको यहाँ पर जो है ना आपको एक बात का और ध्यान रखना है, जब भी आप सर्च बार में सेटिंग का नेम आप टाइप करते हैं ना तो आपको स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करनी है। अगर आप स्पेलिंग मिस्टेक करेंगे ना तो आपको नीचे ये ऑप्शन शो नहीं होगा, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना है, स्पेलिंग मिस्टेक आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं। जब ये नीचे ऑप्शन शो हो जाता है ring vibration, इसे सेलेक्ट करना है। इससे क्या होता है, आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्टली ना इस सेटिंग पेज में आपको लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को हाईलाइट करता है। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका भी बता दिया इस सेटिंग को ढूंढने का।